समाजवादी पार्टी ने मुरादाबाद से वर्तमान साथ स्नर डॉक्टर एस्टी हसन को टिकर दिया है जबकि बिजनौर से अपना उमीदवार बदल दिया पार्टी ने बिजनौर से अब दीपक सानी को उमीदवार बनाया है सपा की नई लिस्ट को मिला दें तो पार्टी के ओर से अब तक उमिद्वारों की कुल 5 लिस्ट सामने आ चुकी है सपा की पहले लिस्ट 30 जनवरी को सामने आई थी इसके बाद 19 फरवरी को दूसरी, 20 फरवरी को तीसरी और 15 मार्च को 34 सूची जारी की थी अब 24 मार्च को 5 लिस्ट सामने आई है इस तरह से देखें तो अखिलेश यादव की अगवाई वाली समाजवादी पार्टी अब तक अर्टे सुमिद्वारों की घूशना कर चुकी है समाजवादी पार्टी इंडिया का गडबंदन में शामिल है ऐसे में सपा ने यूपी में कॉंग्रिस के लिए 17 सीटे छोड़ दी है इस तरह से देखें तो समाजवादी पार्टी यूपी में इस बार 63 सीटों पर चुनाव लड़ रही है कॉंग्रिस के खाते में गई 17 सीटों में वाला नसी के साथ-साथ अमेठी और राइवरिली की सीट भी शामिल है कॉंग्रिस पार्टी ने वाला नसी जोकी पीम मूदी का संसे दियक्षित्र है वहाँ से यूपी कॉंग्रिस अध्यक्ष अजराय को मैदान में उतारा है को पहले ही कह चुकिए 2022 का विजान सवा चुनाओं देख लिजे भारती जनता पार्टी वह बस्पा में आगोशित गड़बंदन था और वह गड़बंदन 2024 के लोगसबा चुनाओं में भी जारी है जिस तरह से बस्पा ने प्रचाशी उतार हैं उन लोगसबा छेत्रों में जहां विपक्ष मजबूत है उन छेत्रों में कैसे भारती जनता पार्टी को राजनितिक लाप पहुचाया जा सके कैसे वोट कटवा प्रत्याशी उन मैदान में उतारा जा सके उसको ध्यान में रखते वे बस्पा ने अपनी लिस्ट जारी की है समाजवधी पार्टी समझती है कि देश की जनता वो बस्पा और भाज्पा के आगोशित गड़बंदन को अब जान चुकी है वो बस्पा और भाज्पा को वोट देने नहीं जा रही क्योंकि परिवर्तन जनता चाहती है जनता किसान मजदूर नौजवान पे जवाब चाहती है वो जवाब भारती जनता पार्टी के पास नहीं है उनके साव सयोग कर रहे दल हूं, उनके गड़बन्दन में जो डल हम उन सब के खलाबि हुआवार काफी लाव होता है इसके साथ गड़बन्दन कर रखा है किससाथ आगोशित गड़बन्दन है यह बड़ा सवाल है क्या भाश्पा को फाइदा पहुचाने के लिए बस्पा काम नहीं करी क्या जब भी भाश्पा को मदद की जरुरत होती बस्पा ने नहीं की चाहे किसी चुनाओ को उठा के देख लिजे आप आप राश्पती चुनाओ को देख लिजे विधान परिशत के चुनाओ को देख किसको फाइदा पहुचाया किसको वोट दिया तो अब ये सवाल नहीं है कि बसपा भाशपा कहीं अलग है दोनों ही दल आगोशित गडबंदन में हैं